हेलो हेलो हेलो, कैसे हो आप लोग स्टूडेंट? मैं हूं आपका अपना गोपाल यादव और मैं आप सभी को CLR EDUCATION में स्वागत करता हूं। जय हिंद स्टूडेंट। और आज हम लोग स्टार्ट करेंगे numericals based on combination of resistor. ठीक, तो हम लोगों ने इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर Class 10th का पढ़ चुके हैं, ठीक, और उसमें numericals भी किए हैं, लेकिन स्पेशली जो ये लेक्चर है ये सिर्फ और सिर्फ न्यूमेरिकल रहेगा combination of resistors पे। मतलब जो हम लोग इलेक्ट्रिक सर्किट में जितने भी Resisters यूज करते हैं उस resister के बेसिस पर हम लोग क्या करेंगे, न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे। ठीक, तो जैसा कि आप लोग बोर्ड पे देख रहे होंगे कि एक न्यूमेरिकल मैंने लिखा है, ठीक, जो कि resister पे है। ठीक, तो ये न्यूमेरिकल में क्या करा, ये सर्किट डायग्राम है। आप देखिए यहाँ से ये resister है आर वन और ये आर टू, और दोनों का रेजिस्टेंस दिया हुआ है टेन ओम एंड ट्वेंटी ओम। ठीक, और यहाँ पे इस सर्किट में थ्री वोल्ट का बैटरी लगाया हुआ है। देखिए ये बैटरी का सिंबल होता है, ओके, ये थ्री वोल्ट का बैटरी लगा हुआ है। अब देखिए इसमें पूछ क्या रहा है कि find the current flowing in the circuit, मतलब इस सर्किट में करंट कितना फ्लो कर रहा है। और दूसरा पूछ रहा है पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस टेन ओम वोल्टेज, मतलब पोटेंशियल डिफरेंस जो है यानी कि टेन ओम का जो resister है उसके होकर के कितना पोटेंशियल डिफरेंस वहाँ पे है। ओके, तो देखिए एक चीज़ याद रखिए आप लोग कि हम लोग को दिख रहा होगा कि ये seriescombination है, तो ये बच्चों को दिख गया कि ये seriescombination है, तो फर्स्ट स्टेप क्या होता है हम लोगों को पूरा का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना। ये क्या है, सीरीज में है, ठीक, तो इसका ये इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालेंगे तो ये क्या हो जाएगा, R one plus R two, that is क्या हो जाएगा, ten plus ten ohm plus twenty ohm, जो कि कितना हो जाएगा बेटा, थर्टी ओम। तो ये हमारा टोटल जो resister है, रेजिस्टेंस है इस सर्किट में, वो हमें पता चल गया कितना, आर इक्विवेलेंट इक्वल टू क्या हो गया, थर्टी ओम हो गया। ये हमारे पास आ गया, यानी कि पूरे सर्किट में कितना, अ, रेजिस्टेंस, अ, घूम रहा है, ठीक, तो थर्टी ओम। अब देखिए हमें क्या पहला क्वेश्चन की ओर जाएंगे। फर्स्ट जो ये क्वेश्चन है करंट निकालना है इस सर्किट में। देखिए पोटेंशियल डिफरेंस इस ये बैटरी का पोटेंशियल दिया हुआ है, बैटरी का पोटेंशियल दिया हुआ है, तो V क्या है बेटा, थ्री वोल्ट, आर हमारे पास कितना है, थर्टी ओम, तो I निकालना है, तो I इक्वल टू क्या हो जाएगा, V बाई आर। क्यों? क्योंकि V equal to I R हम लोगों ने पढ़ा है इसमें, V equal to I R पढ़े हुए ना ओम्स लॉ, ठीक, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, I is equal to क्या हो जाएगा हमारे पास, V अपॉन आर। तो V कितना है बेटा, तो I is equal to three by thirty, तो ये क्या हो जाएगा वन अपॉन टेन, ठीक, ये क्या हो गया वन अपॉन टेन। तो हमारे पास क्या हो गया I one upon ten ampere, क्या आ जाएगा one upon ten ampere, okay ठीक। तो ये हो गया वन अपॉन, तो इसको अगर हम लोग आ, ये पॉइंट में जो ये करेंगे तो ये हो जाएगा जीरो पॉइंट वन एम्पियर, तो पॉइंट में ही ले लेते हैं, ज़्यादा इजी रहेगा, ठीक। तो ये पहला क्वेश्चन हमारा ए जो है find the current flowing in the circuit वाला क्वेश्चन हो गया। अब बी हमें क्या पूछ रहा है, potential difference across ten ohm, ten ohm के अक्रॉस कितना पोटेंशियल डिफरेंस है। तो देखिए पोटेंशियल डिफरेंस होता है वी इक्वल टू क्या होता है I R. तो आई तो पूरे सर्किट में कितना मूव कर रहा है, क्योंकि seriescombination है बेटा, seriescombination है, तो आई कितना मूव कर रहा है जीरो पॉइंट वन एम्पियर पूरे सर्किट में। तो आई के जगह पर हम लोग क्या लिख देंगे जीरो पॉइंट वन, ठीक। और आर कितना चाहिए, टेन ओम के हमारा पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है टेन ओम का, तो इंटू इंटू क्या लिख देंगे टेन। तो इसको हम लोग क्या करेंगे v is equal to ये जो जीरो पॉइंट वन है इसको हम लोग वन बाई टेन ले लेंगे और इंटू टेन कर देंगे। नीचे तो ज़्यादा नहीं ना जा रहा है, ज़्यादा नीचे तो नहीं जा रहा है, नहीं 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 नहीं, ये हो नहीं सकता कि तेरी याद ना आए। तो ये क्या हो जाएगा, कट गया तो वोल्ट वन वोल्ट आ गया, ठीक। तो वन वोल्ट बेटा हमारा क्या आ गया, इसका आंसर आ गया, ठीक। तो देखिए ये फर्स्ट न्यूमेरिकल हम लोगों ने सॉल्व कर लिया। अब देखेंगे सेकेंड न्यूमेरिकल। तो सेकेंड के लिए हम एक डायग्राम बनाएंगे, ठीक। चलिए बेटा ये नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा सेकेंड नंबर क्वेश्चन आपके बोर्ड पे आ चुका है, ये देख लीजिए। देखिए R one, R two, R three and R four, चार resisters जो है ऐसे कनेक्टेड है, ठीक। अब ये क्या बोल रहे हैं कि इसमें करंट कितना ये resistor ड्रॉ करेगा ये हमें फाइंड आउट करना है। क्या फाइंड आउट करना है, current, find out current in the circuit, ठीक। देखिए तो हमें सबसे पहले क्या करना होगा कि इसमें कितना रेजिस्टेंस है, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस वो निकाल लेंगे और वो आ जाएगा तो हमारे पास वोल्टेज है और फिर हम लोग करंट निकाल लेंगे। तो ये जो आप लोग ये देख रहे हैं डायग्राम, तो इसका दो एंड है, एक एंड ये है यहाँ पे कनेक्टेड है और एक एक एंड यहाँ पे कनेक्टेड है। मतलब इसको मान लीजिए ए, इसको मान लीजिए बी, ये सी एंड डी, ठीक। तो ए और बी के बीच में देखिएगा तो एक एंड जो है ए से कनेक्टेड है, दूसरा एंड क्या से है, बी से है। अगर इसको पकड़ के हम लोग खींच देते हैं, अगर इसको हम पकड़ के खींच देते हैं, ठीक, या मान लीजिए यहाँ से करंट गई, यहाँ गई, तो यहाँ जा करके ये दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगी, एक इधर एक इधर, अब फिर ये वाला करंट जो है पूरा इधर ही तीनों में आएगा। ये जो करंट जा रहा है, मान लीजिए इस, इसको I one मान लीजिए, इसको आई टू बोल दिए, ठीक। तो ये जो I one current है इसमें R one, R two, R three तीनों से होकर के जाएगा, यानी कि ये जो पूरा पार्ट है बेटा ये क्या है, सीरीज में है, ठीक। और आई टू इस वाले से करंट, और ये पूरा आ करके फिर I one जो है यहाँ पे आ करके और यहाँ पे क्या हो जाएगा, I one plus I two, यानी कि आई टू इधर से आएगा और I one इधर से आएगा। यानी कि क्या हुआ कि ये वाला जो पार्ट है रजिस्ट, ये आर वन, are to और आर थ्री, ये तीनों क्या है, सीरीज में है, और उन तीनों के साथ ये क्या है, आर फोर, ये क्या है, पैरेलल में है, ठीक। तो यहाँ से लिख देते हैं कि, अ, R one, R two and R three are in series, ठीक। तो चलिए यहाँ पे क्या निकालेंगे, आर इक्विवेलेंट निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, R one plus R two plus R three, that is R equivalent कितना हो जाएगा, ten plus ten plus ten, यानी कि थर्टी ओम, ठीक। तो ये वाला पूरा का क्या हो गया, थर्टी ओम हो गया। अब देखिए क्या हो गया, आर इक्विवेलेंट जो है पैरेलल होगा आर फोर के, मतलब ये जो पूरा का जो आर इक्विवेलेंट निकाले ये आर फोर के क्या होगा, पैरेलल होगा, ठीक। तो चलिए, तो पैरेलल के क्या होता है, फिर से हम लोग निकालेंगे आर इक्विवेलेंट डैश बोल देते हैं इसका, जो फाइनल वाला होगा, ठीक। तो ये क्या हो जाएगा, one upon thirty ohm plus one upon ten, यही फार्मूला होगा ना, यानी कि वन अपॉन आर इक्विवेलेंट निकालना है, ठीक। तो one upon R equivalent dash equal to क्या हो गया, ये नीचे इसका क्या हो जाएगा, थर्टी हो जाएगा, तो ये ऊपर वन और ये क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, ठीक। तो ये हो जाएगा आपका four upon thirty, that is क्या हो जाएगा, सेवन पॉइंट फाइव आ जाएगा। क्या हो जाएगा, सेवन पॉइंट फाइव, यानी कि टोटल जो इस सर्किट में आर कितना है बेटा, सेवन पॉइंट फाइव ओम, ठीक। तो फिर क्या हो जाएगा, one, one upon seven point five हो जाएगा, यानी कि आर इक्विवेलेंट जो आ गया हमारे पास सेवन पॉइंट फाइव ओम आ गया, ओके। ये आ गया, कैसे किया, पहले इन लोगों को सीरीज में किया, फिर जो सीरीज का जो आर इक्विवेलेंट है इसको पैरेलल कर दिया आर फोर को, ठीक। देखिए यहाँ पैरेलल कर दिया आर फोर के साथ, अब पैरेलल कर दिए, उसके बाद हम लोगों ने पैरेलल से निकाल दिया, ठीक। अब क्या हो गया, अब हमें निकालना करंट। अब क्या निकालना है बेटा, करंट। तो करंट निकालने के लिए क्या होता है हमारे पास, वही जो पहले से है कि, अ, ओम्स लॉ लगाते हैं, ठीक। तो करंट निकालने के लिए क्या हम करेंगे, I is equal to V upon R, ठीक। तो यहाँ पे क्या है, आई इज इक्वल वी कितना दिया हुआ है, देखिए वी, देखिए यहाँ पे बैटरी का कितना दिया हुआ है, तीन वोल्ट थ्री, और ये क्या किया, आर क्या दिया है, सेवन पॉइंट फाइव, ठीक, ओके। तो ये कट गया, तो ये ऊपर हो गया जीरो, यानी कि आई इज इक्वल टू क्या होगा, thirty upon seventy five, okay. पंद्रह पच, पंद्रह दूना तीस और पंद्रह पचे पचहत्तर, ठीक। तो ये हो जाएगा I equal to होगा जीरो पॉइंट फोर आ जाएगा, ये कितना आ जाएगा बेटा जीरो पॉइंट फोर एम्पियर। काट के देखिए two by two by five को काटिएगा तो क्या आ जाएगा, पाँच को बीस, अगर जीरो और ये हो जाएगा ट्वेंटी यानी कि चार, यानी कि जीरो पॉइंट फोर एम्पियर। तो ये सवाल हमारा क्या आ गया, पहले हम लोगों ने इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकाला, फिर उसके बाद क्या करा, ये सीरीज था और ये उसके साथ पैरेलल में था वो हमारा हो गया। और फिर ये सिंपल फार्मूला आई का जो निकालना है, देखिए सिर्फ और सिर्फ आपको बोर्ड में भी इक्विवेलेंट निकालने के लिए नहीं आएगा, ठीक, सिर्फ और सिर्फ इक्विवेलेंट निकालने के लिए कब आएगा, जब वो केस स्टडी या एक साथ तीन चार क्वेश्चन जो रहेंगे जो नए सैंपल पेपर के अकॉर्डिंग जो प्रोसेस के थ्रू आया है तो उसके जैसा रहेगा, तब जा कर के क्या होगा ऐसा क्वेश्चन बन। देखिए एक चीज़ इसी टाइप का एक सवाल हम, अ, आप लोग के साथ आता है ये वाला, अ, इसी टाइप का एकदम सेम सवाल जो आता है बेटा, देखो, अ, क्या होता है, एक स्क्वायर शेप ये बना देता है, बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, एकदम सेम इसी कॉन्सेप्ट है, इसीलिए मैं बता देता हूँ थोड़ा सा, देखिए बता देते हैं। इसी टाइप का सवाल बनता है बेटा, देखिए ऐसे बोलेगा कि एक स्क्वायर शेप है ये ऐसे, ठीक, ये हो गया और ये हो गया, ठीक। अब मान लीजिए ये चार ओम है, ये भी क्या है चार ओम है, ये भी क्या है चार ओम है, ये भी क्या है चार ओम है, ठीक। ए बी सी डी ये दे दिया। अब पूछेगा कि कोई भी दो एंड से हमें करंट निकाल के दिखाइए कि कोई भी दो एंड के बीच में कितना करंट फ्लो कर रहा है, ठीक। मान लीजिए यहाँ पर बोल दिया ए बी, ए और बी के बीच में, ठीक, करंट हमें निकाल के दिखाने के लिए बोले। देखिए कुछ नहीं करना है, अगर ए से बी की ओर जाने की बात करें हम लोग तो देखो अगर हम इसको नोड मानते हैं यहाँ पे, ठीक, और यहाँ पे जाना है हमें, ठीक, तो यहाँ जाने के दो तरीके होते हैं, एक तो इधर से और एक इधर से, ठीक। तो इधर अगर I one होगा, इधर हो जाएगा आई टू, तो I one ये तीनों में आकर के आएगा। I one जो होगा ये, ये वाले से, चलो इसको आर वन बोल देते हैं, are to, are three और ये आर फोर जैसे इसमें माने थे, ठीक। तो देखो एक इधर गया I one और एक आर आई टू इधर आया, और ये दोनों आकर के यहाँ पे फिर I one और ये आई टू मिल जाएगा, और यहाँ पे क्या हो जाएगा आई टोटल हो जाएगा I one, I one plus I two यहाँ पे, ठीक। तो देखिए क्या हो गया, अब ये जो I one जो जाएगा बेटा ये तीनों से होकर के जाएगा, R one R two and R three से, और ये वाला आई टू जो होगा सिर्फ और सिर्फ ये से आर फोर से जाएगा, ठीक। तो क्या करना है, इस बार फिर से सेम जैसे इसमें किए थे इसको सीरीज में कर देंगे, ये जैसे इसको, और ये सीरीज में जो आ जाएगा उसके साथ ये क्या हो जाएगा, पैरेलल में हो जाएगा। तो सीरीज में हो जाएगा तो आर इक्विवेलेंट इक्वल टू क्या हो जाएगा बेटा, आ, चार प्लस चार प्लस चार इक्वल टू क्या हो गया, बारह ओम, ठीक। अब ये जो बारह ओम आ गया बेटा, इसका क्या आ गया, बारह ओम। अब ये जो हो गया, ये जो आर फोर होगा इसके साथ क्या होगा, पैरेलल में होगा। तो चलो भाई आर इक्विवेलेंट इक्वल टू क्या हो जाएगा, आर इक्विवेलेंट पैरेलल लेना है, ठीक। तो क्या हो जाएगा, वन अपॉन बारह और प्लस वन अपॉन फोर, ठीक। तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास बारह, तो ये हो जाएगा वन और प्लस थ्री, यानी कि क्या हो जाएगा फोर अपॉन बारह, यानी कि वन अपॉन थ्री, यानी कि आर इक्विवेलेंट क्या हो जाएगा बेटा, आर इक्वल टू हो जाएगा थ्री ओम। तो ये देखिए इस टाइप का अगर मिले आपको क्वेश्चन बेटा तो कुछ नहीं करना, एक को पकड़ो और इसको यहाँ से खोल दो, यहाँ से खोलो या यहाँ से खोलो, कहीं से खोलोगे तो एक पार्ट तीन एक तरफ हो जाएगा और एक क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा। जैसे इसमें I one ये पूरे में हो जाएगा और इधर क्या हो जाएगा आई टू। तो इस, इसको पकड़ के नोड के पास पकड़ के दो डायरेक्शन से जाना है रास्ते में। अब मिलना कहाँ है, बी पे। कहाँ मिलना है, बी पे। बी पे आने के लिए दो डायरेक्शन है ना करंट का, एक तो इधर से जाएगा और एक इधर से जाएगा, ठीक। तो ये एक टाइप के क्वेश्चन थे। इस टाइप का अगर क्वेश्चन आपको दिखे तो ये ख्याल रखिएगा और आपको मिल जाएंगे, कुछ ज़्यादा टफ नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आपको नोट पकड़ के खोलने आना चाहिए, ठीक। तो अ, अभी नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, तब तक ले इसको हम थोड़ा सा इरेज कर लेते हैं। तो चलिए अभी जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो थर्ड नंबर हम लोगों का, कि एक सर्किट डायग्राम है। देखिए यहाँ पे ये 3.6 ओम है, 6 ओम है, 3 ओम है, और इसके साथ जो एक पैरेलल है, ये 6 ओम के साथ जो पैरेलल में है दो रजिस्टर कनेक्टेड है, क्या है, 1 ओम एंड 3 ओम। तो आप लोग देखिए पहले इसको भूल जाइए, ये और ये को भूल जाइए, ये, ये वाला पार्ट देखिए, ये वाला जो पार्ट है पहले सीरीज में है, ठीक, और ये जो है इसके साथ क्या है, पैरेलल में है, ओके। तो ये सीरीज में है, तो चलिए निकाल लेते हैं पहले आर इक्विवेलेंट 1, तो ये क्या हो जाएगा आपका तीन एक चार, यानी कि R one plus R two equal to क्या हो जाएगा वन प्लस थ्री, यानी कि फोर ओम हो गया, ठीक। तो R equivalent one equal to क्या निकाले हम लोग, फोर ओम, तो इसका क्या हो गया फोर ओम, ठीक। तो ये फोर ओम और ये सिक्स ओम क्या है, पैरेलल में है, तो चलिए पैरेलल में है तो यहाँ निकाल लेते हैं, six ohm and four ohm are in पैरेलल, ठीक। तो ये क्या हो जाएगा, one upon R equivalent equal to क्या हो जाएगा, one upon six plus one upon four. इसका क्या हो जाएगा, ये एलसीएम हो जाएगा ट्वेल्व बेटा, तो ये जाएगा टू और प्लस थ्री, यानी कि क्या हो जाएगा आपका, इधर ही रह जाओ, one upon R equivalent equal to क्या हो जाएगा, फाइव अपॉन बारह, यानी कि आपका आर इक्विवेलेंट इक्वल टू क्या हो जाएगा भाई, फाइव बारह बाई फाइव, यानी कि क्या हो जाएगा ये पाँच टू पॉइंट फोर आ जाएगा, ठीक। ये क्या आ जाएगा बेटा, टू पॉइंट फोर ओम आ जाएगा, यानी कि आर इक्विवेलेंट इक्वल टू क्या हो गया, टू पॉइंट फोर ओम, ठीक। अब देखिए यहाँ तक का ये दोनों का तो गेम हो गया, यानी कि अब जो यहाँ पे टोटल जो होगा ये, तो यहाँ पे हो गया ये इन दोनों को मिला के क्या हो गया टू पॉइंट फोर ओम, ठीक। तो अब देखिए क्या होगा, थर्ड केस में क्या होगा, यहाँ पे थर्ड केस मान लेते हैं, ऐसे बना लेते हैं कि थ्री पॉइंट सिक्स ओम सिक्स, ये two point four and three, three point six ohm, ठीक, two point four ohm and three ohm are in series. क्या होगा बेटा, सीरीज में, तो सीरीज में हो जाएगा, क्या हो जाएगा थ्री पॉइंट सिक्स, तो आर इक्विवेलेंट इक्वल टू क्या निकाल लेंगे हम लोग, ये तीनों को जोड़ देंगे, ठीक, तो plus two point four plus three equal to क्या हो जाएगा, नाइन ओम आ जाएगा। यानी कि टोटल जो सर्किट में जो हमारा resISTER है, टोटल रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा हमारा, तो आर इक्विवेलेंट टोटल या आर टोटल, टोटल रेजिस्टेंस, यहाँ पे टोटल ही लिख देते हैं टोटल, तो ये हो जाएगा कितना बेटा, नाइन ओम। और जो हमारा यहाँ पे बैटरी में कितना सप्लाई है, कितना वोल्टेज का, तो वी क्या है यहाँ पे फोर पॉइंट फाइव वोल्ट। अब इसमें क्या पूछ रहा है हमारे करंट, पूरी इसमें पूरे सर्किट में क्या है, करंट कितना है, तो करंट निकालते कैसे बेटा, करंट इक्वल टू क्या होता है, वोल्टेज अपॉन resISTER. तो वोल्टेज क्या है फोर पॉइंट फोर वोल्ट और रेजिस्टेंस क्या है नाइन ओम। तो देखिए ये क्या हो जाएगा, साढ़े चार में दो सौ मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या आता है नाइन, ठीक, four point five into two, direct two से कट कर दिया, यानी कि I is equal to क्या आ गया हमारे पास one by two, that is zero point five ampere, ठीक। तो जो है जीरो पॉइंट फाइव एम्पियर का करंट जो है बेटा इस पूरे सर्किट में फ्लो कर रहा है। समझ में आई बात? तो इस टाइप के सवाल में हमें करना क्या होता है, पहले इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालिए और उसके बाद जो है हमें करंट निकालना होगा। या इसमें बोल देता कि मान लीजिए थ्री पॉइंट सिक्स ओम का जो resISTER है उसमें कितना करंट होगा, तो वोल्टेज तो पूरा रहेगा, जो वोल्टेज सप्लाई है, करंट यहाँ पे डिफर हो जाता है क्योंकि रेजिस्टेंस 3.6 केवल लेते हैं, ठीक। तो क्वेश्चन इस, इस टाइप का अगर क्वेश्चन आए बेटा तो हमें ऐसे ही सॉल्व करना है, ठीक। तो अगला जो सवाल होगा वो होगा कि तीन RESISTOR रहेगा, ठीक ना, और उसको इक्विवेलेंट दो क्वेश्चन दे दिया कि एक में इक्विवेलेंट ऐसे है और ऐसे है, और आपसे पूछेगा कि वो तीनों को कैसे अरेंज करें। दो आंसर दिया रहेगा और आपको तीनों RESISTOR को अरेंज करके बताना है कि कैसे अरेंज करें ताकि हमारा उतना आ जाए। तो चलिए वैसे हम लोग देखते हैं कि क्या होगा। तो देखिए बेटा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्थ नंबर आपके बोर्ड पे लिखा हुआ है। देखिए यहाँ पे क्या दिया हुआ है कि तीन RESISTOR है R one, R two, R three, तीनों का क्या है सेम रेजिस्टेंस दिया हुआ, कितना नाइन ओम। अब क्वेश्चन बोल रहा है बेटा क्या कि इन तीनों RESISTOR को आप लोग कैसे अरेंज करोगे, सर्किट डायग्राम इन तीनों के यूज करके कैसा सर्किट डायग्राम बनाइएगा ताकि आपका पहला में क्या है इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस 13.5 ओम है एंड सेकेंड में क्या आएगा आपका 6 ओम है। तो इस टाइप का सवाल मैंने जो रेगुलर जो क्लास हम लोगों ने इलेक्ट्रिसिटी का करा था उसमें भी मैंने ये इस टाइप का सवाल कराया था, ठीक। वो एनसीईआरटी के, ये एनसीईआरटी में इस टाइप का एक क्वेश्चन दिया हुआ है आपका, और ये जो है प्रीवियस ईयर में पूछ चुका है, ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है और बहुत इंपॉर्टेंट, ये अच्छा क्वेश्चन है। तो इस टाइप का क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा। तो देखिए इसमें क्या करना है, हमें क्या सर्किट डायग्राम बनाना है, ठीक। तो सर्किट डायग्राम बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि 13.5 के लिए हमें पहला क्वेश्चन की ओर जाते हैं हम, ठीक, फर्स्ट के लिए जाते हैं 13.5 के लिए। तो हम क्या करेंगे कि एक जो मेरा ये मैंने सोचा है, ठीक, आप लोग किसी और तरीके से भी सोच सकते हैं और उसको बना सकते हैं कि एक को ऐसे रखेंगे, ठीक, एक ऐसे जाएगा, यहाँ पे दो क्या हो जाएगा पैरेलल में हो जाएगा, ठीक, और ऐसे चला जाएगा, और ये हमारा क्या हो जाएगा जो भी है ये हो जाएगा। तो ये नाइन ओम हो जाएगा, फिर ये भी क्या हो जाएगा नाइन ओम हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा नाइन ओम, ठीक। इस टाइप का अगर हम लोग करते हैं, ठीक, तो देखिए क्या हो जाएगा, ये नाइन ओम और ये नाइन ओम मिल करके क्या हो जाएगा ये पैरेलल, क्या हो जाएगा पैरेलल। तो पैरेलल के अगर हम लोग निकालते हैं तो आर इक्विवेलेंट हो जाएगा क्या one upon R one plus one upon R two, that is क्या हो जाएगा one upon nine plus one upon nine, यानी कि क्या हो जाएगा नाइन, ओके। और ऊपर क्या हो जाएगा बेटा टू, यानी कि फोर पॉइंट फाइव आ जाएगा, यानी कि one upon four point five, that is R equivalent equal to क्या हो जाएगा फोर पॉइंट फाइव ओम। अब देखिए ये फोर पॉइंट फाइव ओम आ गया, ठीक, फोर, फोर पॉइंट फाइव ओम तक आने में कोई दिक्कत आपको तकलीफ नहीं हुआ होगा, इस वेरी सिंपल। अब देखिए फोर पॉइंट फाइव है तो ये क्या हो गया फोर पॉइंट फाइव। अब ये टोटल फोर पॉइंट फाइव और नाइन क्या हो गया सीरीज में हो गया, तो देखिए नौ और चार तेरह यानी थर्टीन पॉइंट फाइव आ गया, यानी कि ये सब क्या हो गया पूरा सीरीज में हो गया, क्या हो गया सीरीज में हो गया।
ठीक, तो अब क्या हो जाएगा nine plus four point five, क्या हो गया थर्टीन पॉइंट फाइव ओम आ गया ना। देखिए पहला क्वेश्चन आया क्या, थर्टीन पॉइंट फाइव आ गया। अब देखिए इसमें सेकंड क्वेश्चन है सिक्स लाना है, तो इसको हम लोग कैसे अरेंज करेंगे, इसको हम लोग कैसे अरेंज करेंगे, कुछ नहीं करना है यार। इसमें क्या करेंगे, दो को सीरीज कर देंगे, उसके साथ एक पैरेलल कर देंगे। इसमें क्या करेंगे, दो सीरीज कर देंगे। देखिए ये हो गया, और यहाँ से जाएगा ये एक क्या हो जाएगा, ये पैरेलल हो जाएगा। ठीक, इस टाइप का कर देंगे, इस टाइप का कर देंगे। तो देखिए ये हो गया नाइन ओम, सेकेंड का हम लोग कर रहे हैं नाइन ओम नाइन ओम। ठीक, तो देखिए ये हो जाएगा सीरीज में, यानी कि ये हो गया एटीन ओम। ठीक, एटीन ओम और ये नाइन ओम दोनों क्या हो गया, पैरेलल हो गया। तो क्या हो गया, पैरेलल हो गया। तो simple one upon R equivalent equal to क्या हो जाएगा, one upon R one plus one upon R two. ठीक, तो ये क्या हो गया, आर वन क्या हो जाएगा वन अपॉन नाइन और प्लस वन अपॉन एटीन। ठीक, तो one upon R equivalent equal to क्या हो जाएगा एटीन, और ये हो जाएगा आपका टू प्लस वन, यानी कि थ्री बाई एटीन, यानी कि सिक्स, वन अपॉन सिक्स, यानी कि आर इक्विवेलेंट क्या आ गया बेटा हमारे पास सिक्स ओम आ गया। देखिए यही तो चाहिए था, यही तो हमें चाहिए था। ठीक, तो ये कुछ हमारे न्यूमेरिकल इस टाइप के, ये, ये तो एनसीईआरटी में भी दिया हुआ है, इस टाइप के मैंने क्वेश्चन कराया हुआ है रेगुलर लेक्चर में। ठीक, और जो भी आज ये हम लोग न्यूमेरिकल कर रहे हैं वो सब का कराया हुआ न्यूमेरिकल है, सिर्फ आ, मतलब इस टाइप का कराया हुआ है। और बाकी और भी हम लोग अभी बहुत सारे दो तीन क्वेश्चन चार क्वेश्चन अभी और देखेंगे, इसमें न्यूमेरिकल अच्छे अच्छे क्वेश्चन देखेंगे। तो कुछ हम लोग जो कन्फ्यूजिंग ये होता है डायग्राम होता है, कुछ कंफ्यूजिंग डायग्राम होता है ये parallelcombination और seriescombination में, जो बच्चे देख करके ही हरक जाते हैं, डर जाते हैं। तो अभी कुछ वो कंफ्यूजिंग डायग्राम को हम लोग देखेंगे कि उसको कैसे पहचानें। ठीक, तो पहचानने के लिए कुछ नहीं करना, दो पॉइंट को पकड़ के खोल देना है, दो पॉइंट को इसको कट कर दीजिए। ठीक, देखिए मान लीजिए इस पॉइंट पर पकड़िए, ठीक, तो यहाँ पे करंट कैसे जाएगा, इस पॉइंट की बात करें, अगर मान लीजिए यहाँ से करंट आ रहा है, ठीक, तो एक यहाँ आ करके एक इधर जाएगी, एक इधर जाएगी, तो इधर जाएगी तो ये दोनों में जाएगी, और इधर जाएगी तो एक में, यानी कि ये दोनों में सेम जाएगी, यानी कि सीरीज हो गया, और ये दोनों से अलग हो, और यहाँ पे फिर आकर के ये मिल जाएगा I one और इधर से आई टू, तो ये क्या हो जाएगा इधर I one plus I two, यानी कि ये वाला पूरा एक हो गया और ये वाला अलग हो गया। तो ऐसे ही पकड़ना है, समझ में आई बात। इसको आप पकड़ कर रखिएगा, ये, ये केवल पकड़ लिया आप तो आपका कोई दिक्कत इस, इस टाइप के क्वेश्चन में नहीं होगा। तो अब जो हम लोग पढ़ेंगे जो कुछ कुछ कंफ्यूजिंग होता है, जो पैरेलल का चार पांच डायग्राम आपको बना देंगे और सीरीज का भी तीन चार पांच डायग्राम बना देंगे और वो दिखाएंगे कि कैसे इसको पकड़ना है कि ये पैरेलल है और कैसे सीरीज। अगर वो समझ में आ जाएगा तो फिर आपको इस टाइप के क्वेश्चन में कोई तकलीफ नहीं होगा। ठीक, तो अभी क्या है, फिलहाल थोड़ा सा हम जगह बना लेते हैं बेटा, जगह।
हेलो, देखिए अभी आप लोग बोर्ड पे देख रहे होंगे दो तरीके के, मैंने बहुत सारे डायग्राम आपको दिख रहे हो, कंफ्यूज मत हो। ये जो ऊपर वाले जितने भी डायग्राम दिख रहे हैं पाँच, एक दो तीन चार पाँच, एक छोटा बीच में डाल दिया है, ठीक ठीक। तो देखिए ये सब क्या है, रजिस्टर इन पैरेलल। इस टाइप का अगर डायग्राम आपको दिखेगा इस टाइप के, तो ये क्या है बेटा, पैरेलल है। वो कैसे देखेंगे, ये जो बैटरी वाला पार्ट है ना, इसको खोल के देखेंगे, इसको ऐसे धागे को जैसे खोलते हैं ना, ऐसे ऐसे खोल के देखेंगे। अगर इसको हम लोग खोल के देखेंगे तो ये देखो दोनों पैरेलल हो जाएगा। बैटरी वाले पार्ट को हम लोग, अच्छा एक चीज़ देखो, शादी विवाह में सजाने वाला ऐसा होता है ना, जो ऊपर से स्प्रिंग छोड़ते हैं, स्प्रिंग टाइप ऐसे करते हैं तो ऐसे, तो वो सब क्या होता है, पैरेलल टाइप का होता है, ठीक। तो सेम ऐसा ही है, इसको खोलेंगे, ये वाला प्लस और माइनस को पकड़ के खोलेंगे तो क्या होगा, आर वन और are to क्या हो जाएगा बेटा, पैरेलल में होगा। सेम सेकेंड वाले में खोल के देखिए, इसको भी अगर हम लोग प्लस और माइनस को खोल के देखेंगे तो आर वन और are to क्या हो जाएगा बेटा, पैरेलल में होगा। ये तो पैरेलल दिख ही रहा है सामने, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। इसमें भी फिर से देखिए, अब देखिए फिर से इसको खोलेंगे, ये वाला पार्ट को पूरा इधर करेंगे और ये वाला पॉजिटिव पार्ट को इधर, तो ये जो है ना आर वन और are to कुछ ऐसे आएगा पैरेलल इस टाइप का, जब दोनों पार्ट खुल जाएगा तो ऐसे आएगा। आपको विजुअलाइज करना पड़ेगा ये सब चीज़ें जो है ना, ये खोलने वाला जो बात कर रहा हूँ मैं, ऐसे पकड़ के दो एंड को आप जहाँ पे इसका मेन कनेक्शन है ना उसको दो एंड पे अगर खोल के देखते हैं, ऐसा नहीं कि आपको रियल में रजिस्टर को खोल के देखना होता है, इस विजुअलाइजेशन को, इस ये जो पॉजिटिव टर्मिनल और निगेटिव टर्मिनल है उसको अगर हम लोग खोलेंगे यहाँ पे, तो ये देखो ये दोनों जो है पैरेलल दिखेगा हमें, ठीक। ये भी देखिए पैरेलल दिख ही रहा है, इसमें तो कोई दिक्कत है नहीं, ये तो आर वन और are to दोनों क्या दिख रहा है पैरेलल, क्योंकि ये दोनों के एंड को अगर ऐसे करते भी तो पैरेलल ही दिखेगा, ठीक। तो इस टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं आपको बोर्ड में, इस टाइप का क्वेश्चन दे देगा, पूछ देगा कि कॉम्बिनेशन ऑफ आर वन, तो ये इसका पूछ देगा तो क्या कीजिएगा, तो one upon R one plus one upon R two कर देंगे, सब में वही करेंगे, दो ही पार्ट लिया मैंने तो वन अपॉन आर वन, ठीक। अब देखिए ऐसे निकाल लेंगे इजीली। अब रजिस्टर्स इन सीरीज भी, यहाँ पे कुछ मैंने सीरीज का भी लिखा है, तो देखिए ये वाला, इसको अगर हम लोग खोलते हैं, ये प्लस एंड और माइनस एंड को पकड़ के अगर हम लोग खोलते हैं तो दोनों एक ही लाइन में रहेगा, आर वन और are to दोनों एक ही लाइन पर रहेगा। जैसे ये मेरा यहाँ पर कनेक्शन है, एक आर वन ये are to है, ठीक, ये क्या है आर वन are to है, ठीक। यहाँ पे सॉरी ये बैटरी का प्लस माइनस, तो इसको अगर ऐसे खोलिएगा तो आर वन are to दोनों ऐसे ही इसी पे खुलेगा, ऐसे जैसे हाथ फैला ना ऐसे एक ही डायरेक्ट एक ही पे होगा आर वन are to, ठीक। तो इसको खोलेंगे हम लोग तो दोनों क्या होगा, आर वन are to एक ही पे रहेगा। ये तो दिख ही रहा है, इसको तो पैरेलल ये सीरीज देखिए, फिर देखिए इसको भी अगर हम लोग खोलेंगे, इसको पकड़ के ऐसे सीधा कर देंगे, यहाँ से इसको सीधा करेंगे, ठीक, तो ये कुछ ऐसे सीधा करेंगे तो देखो आर वन आर टू फिर से हो जाएगा। और देखिए इसको भी यहाँ से खोल के इसको सीधा करेंगे तो R one R two R three क्या होगा, ये सब क्या हो जाएगा सीरीज में। और ये तो नॉर्मल आप लोग जान ही रहे हैं, ये तो इससे तो बहुत अवगत है, ठीक। तो इस टाइप का क्वेश्चन रहेगा। अगर मान लीजिए इसका पूछ देगा, इसका पूछ देगा बेटा कि आर वन का वैल्यू है सिक्स ओम, आर टू का है टेन ओम, आर थ्री का है फिफ्टीन ओम, तो इसका इक्विवेलेंट RESISTOR क्या होगा इसमें डी वाले में, तो आर इक्विवेलेंट इक्वल टू क्या होगा, R one plus R two plus R three. तो आर इक्विवेलेंट क्या होगा, आर वन कितना दिया हुआ six, R two ten and R three fifteen, तो क्या हो जाएगा ये दस सोलह और फिफ्टीन यानी कि थर्टी वन ओम, सिंपल सी बात है, ठीक। तो इसमें पूरा रेजिस्ट इक्विवेलेंट RESISTOR इसका क्या होगा थर्टी वन है। अब मान लीजिए कि यहाँ पे हमने दे दिया है क्या, पाँच वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस दे दिया। अब करंट पूछेगा, करंट पूछेगा तो करंट पूछेगा तो क्या होगा, current equal to I equal to क्या होता है वी अपॉन आर, तो वी को हो जाएगा फाइव आर थर्टी वन, ठीक। तो इसी को अपना आई इज इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका, जो भी आए कट करके आपका एम्पियर में आ जाएगा, ठीक। यानी कि five by thirty one ampere आपका क्या हो जाएगा, करंट आ जाएगा। समझ में आई बेटा? तो इस टाइप का ये जो पूरा जो बोर्ड पे है इसको अच्छे से समझ लीजिएगा, आपको इस टाइप का ही क्वेश्चन बोर्ड में मिलेंगे, बहुत ज़्यादा सिंपल क्वेश्चंस नहीं मिलेंगे, ठीक ना। तो ऐसे क्वेश्चन जो भी होगा होगा उसको आप अच्छे से सॉल्व कर लीजिएगा। इस टाइप में एक क्वेश्चन अभी हम कराएँगे आपको, ठीक, तो आपको अच्छे से समझ में आएगा, ओके। तो ये वाला जो पूरा बोर्ड पे जितना लिखा है इसको अच्छे से समझ लीजिएगा। ये जो फाइव नंबर क्वेश्चन है बेटा, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। इसका क्वेश्चन क्या कर रहा है कि एक, अरे यार क्या खो खो आवाज़ करते रहता है सब, ठीक, एक फाइव ओम का कंडक्टर है, ठीक, तो फाइव ओम का कंडक्टर इसको सर्कुलर बना दिया गया है और डायमेट्रिकली जो है सर्कुलर बनाया गया है, डायमेट्रिकली यानी कि डायमीटर हो जाएगा ना बीच बीच में, ये डायमीटर हो जाएगा, यानी कि दो एंड में इसको कर दिया गया है। अगर मान लीजिए इधर से जाएगा तो ये जो फाइव ओम का जो RESISTOR अब दो पार्ट में डिवाइड हो गया, दो पार्ट में डिवाइड हो गया ना, क्या हो गया, ये टोटल फाइव ओम था, अब आधा नीचे और आधा ऊपर, यानी कि टू पॉइंट फाइव ऊपर हो गया और टू पॉइंट फाइव नीचे हो गया। और दोनों क्या होगा, अब डायमेट्रिकली अगर फोल्ड करना है, ऐसे फोल्ड करेंगे, जैसे ये है, अगर ऐसे फोल्ड करेंगे तो ये दोनों क्या हो जाएगा, हैं, दो पार्ट में हो जाएगा। अब इसका क्या है कि हमें ये निकालना है। अब देखिए, अब अगर ये दोनों को यहाँ से हम डायमेट्रिकली फोल्ड कर देते ऐसे, जैसे मान लीजिए पेज रहता अभी, अभी कोई, जैसे मान लीजिए ये डायमीटर है यहाँ से और इसको फोल्ड करना है ऐसे, तो ये ऐसे हो जाएगा, ठीक। ये बता देते हैं, जैसे ये है, ये पूरा है, इसको आधा पर से फोल्ड करना है, तो देखो फोल्ड, ये आधा पर से फोल्ड करेंगे, देखो इसको आधा पर से, तो ये कुछ ऐसे हो जाएगा, तो ये वाला पूरा पार्ट दो पार्ट में होगा, यानी कि पैरेलल हो जाएगा, ठीक। तो देखिए ये वाला पार्ट डायमेट्रिकली अगर फोल्ड होगा तो क्या हो जाएगा, पैरेलल, यानी कि आधा पार्ट ऊपर और आधा नीचे। अब इस पैरेलल कॉम्बिनेशन का हम लोग को रेजिस्टेंस, ये, ये इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना है, तो one upon R equivalent equal to क्या होगा, one upon R one plus one upon R two. तो ये क्या हो जाएगा बेटा, one upon R equivalent equal to क्या होगा, one upon two point five plus one upon two point five, यही होगा, ठीक, यही होगा ना, ओके। तो ये नीचे क्या हो जाएगा, टू पॉइंट फाइव, ऊपर वन प्लस वन यानी कि two by two point five, ये आ जाएगा, यानी कि आर इक्विवेलेंट इक्वल टू क्या हो जाएगा, two point five by two, ठीक ठीक। तो two point five by two को काटेंगे तो आर इक्विवेलेंट इक्वल टू क्या होगा, one point two five ohm. अब देखिए ये हो गया, ये पाँच ओम का टोटल कंडक्टर था, उसको दो पार्ट में हम लोग फोल्ड कर दिए तो कितना आ गया R equivalent, one point two five ohm, ठीक। तो ये इस टाइप का क्वेश्चन आ सकता है, ये थोड़ा सा अलग टाइप का, ये सोचने वाले क्वेश्चन होता है, क्रिटिकल आपको थिंकिंग लगाना पड़ेगा यहाँ पे, और सोचिएगा तब जा कर के आपको इस टाइप के सवाल बनेंगे, ठीक बेटा। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, एक धमाकेदार बहुत अच्छा सा, ठीक। ये है क्वेश्चन कुछ इस टाइप का, इसको आ, यहीं पे कर देते हैं। हम्म, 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 ये एक हेक्सागोन बनेगा बेटा, क्या बनेगा, एक हेक्सागोन बनेगा। देखिए कैसे बनेगा, ये ऐसे गया, यस गया, थोड़ा सा छोटा बन जाए, ये गया, फिर ये आया ऐसे, यस आ गया, फिर ये, ये कोई ज़्यादा नीचे आ गया क्या, तीन हो गया और एक इधर। मैं उनसे मुलाकात हो गई। देखिए ये हो गया। अगर मान लीजिए इधर से यहाँ हम लोग क्या कर दिए, बैटरी कनेक्ट कर दिए, सबका क्या है, वन ओम है, क्या है सब में, क्या है, वन ओम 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 है, ठीक। तो देखिए ये छः साइड आपको दिख रहा है क्या, ठीक, ये छः साइड दिख रहा है आपको, हेक्सागोन टाइप का दिख रहा है। ये हो गया R one, R two, R three, एक, ठीक, इधर हो गया। इधर वाले को हम लोग बोल देते हैं R one dash, R two dash, R three dash, अगर ऐसे बोल देते हैं। और इसमें हम लोगों को अगर पूछा जाए, ये ए एंड ए हो गया और ये बी हो गया, ठीक, ये हो गया। अब इसमें हम लोगों को पूछा जाए कि इक्विवेलेंट, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालिए, तो देखिए ये साफ साफ दिख रहा है, ये दो एंड को अगर हम पकड़ के खींच देते हैं, ए और बी को, दो एंड को हम लोग अगर पकड़ पकड़ के खींच देते हैं तो हमारा क्या बन जाएगा बेटा, ये ऊपर वाला R one, R two, R three क्या हो जाएगा सीरीज, और नीचे R one dash, R two dash and R three dash क्या हो जाएगा सीरीज में। यानी कि अगर ये दोनों पॉइंट को पकड़ के खींचते हैं तो ये वाला क्या हो जाएगा सीरीज में, और नीचे से ये क्या हो जाएगा सीरीज में, ठीक, और दोनों क्या हो जाएगा पैरेलल में। तो पहला ऊपर वाले के R one plus R two plus R three, तो क्या हो जाएगा one plus one plus one is equal to three ohm, ठीक। तो पहला वाला पार्ट क्या आ गया, ये थ्री ओम आ गया। अब नीचे वाला देखिए क्या आएगा, तीनों का वन वन दिया हुआ तो फिर से थ्री ओम आ गया। R one dash plus R two dash plus R three dash is equal to क्या हो गया, थ्री ओम आ गया। अब क्या ये दोनों क्या है पैरेलल में है, ठीक। तो आर इक्विवेलेंट इक्वल टू क्या हो जाएगा, पहले one by three plus one by three, three and two by three, यानी कि आर इक्विवेलेंट इक्वल टू क्या हो गया बेटा, three by two, that is one point five ohm, ठीक। तो आर इक्विवेलेंट इक्वल टू क्या हो गया हमारे पास, वन पॉइंट फाइव ओम। चलिए खत्म। तो ये हेक्सागोनल टाइप का अगर क्वेश्चन आपको मिल जाए, ये तो मैंने ये बना दिया तो आपको लगा कि, अ, इजी है, सिर्फ और सिर्फ मैं इतना ही करके छोड़ देता, अगर मान लीजिए इस सवाल में सिर्फ और सिर्फ इतना ही बना के छोड़ देता, <laughs> बताइए, सिर्फ, अब सिर्फ यहाँ पे ए पॉइंट और बी पॉइंट बोल देते हैं फिर भी वैसा ही रहता है। सिर्फ मैंने पिक्चर क्लियर करने के लिए आपको ये ऐड कर, वैसे क्वेश्चन ऐसा ही आपको मिलेगा। क्वेश्चन आपको सिर्फ एक हेक्सागोन बना के, जैसे वो उस टाइम स्क्वायर बना के छोड़ दिया था ना, इससे पहले वाले जो क्वेश्चन में एक बार हम लोग देखे थे स्क्वायर बना के छोड़ दिए थे, तो वैसे यहाँ सिर्फ और सिर्फ हेक्सागोन बना करके छोड़ देगा। इसमें हो सकता है पेंटागोन भी बना के छोड़ सकते हैं, इसको मान लीजिए ऐसे करके डायरेक्ट ऐड कर देगा, ऐसे हो जाएगा, तो ये पेंटागोन हो जाएगा, समझे।
इसमें हो सकता है एक आध और जोड़ सकता है। तो इस टाइप के सवाल आएंगे आपको, तो इसको सिंपली अच्छे से लेना है, ठीक। तो ये तो हमारा कॉम्बिनेशन ऑफ, अ, resistors का सारा क्वेश्चन होगा। मोस्ट प्रोबेबल जिस टाइप का क्वेश्चन आपको बोर्ड में आ सकते हैं बेटा, वो सारा का सारा इसमें इंक्लूड हो गया, इससे ज़्यादा आपको कुछ नहीं पूछेगा, समझे। अब जो हम लोग नेक्स्ट पढ़ेंगे तो, अ, हो सकता है तो एक और न्यूमेरिकल का लेक्चर ले लेंगे, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो होगा न्यूमेरिकल वो करा देंगे, नहीं तो one shot revision, one shot revision full electricity का रिवीजन कराएंगे, ठीक। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।